Well, in this video, we are now go try to attempt the few problems of the exercise of semiconductor devices. तो हम शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। ये फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पास रहा ये 14.1। इसमें पूछा गया कि आपके पास एक एन टाइप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर दिया गया है और उससे रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है। तो स्टेटमेंट नंबर वन में कहा गया कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उसमें मेजोरिटी कैरियर्स होते हैं, ये बात सही है, पर उसमें जो इम्प्योरिटी डाली जाती है वो पेंटावैलेंट होती है, इसलिए हम इसको रिजेक्ट करते हैं। दूसरी ऑप्शन दी गई कि जो इलेक्ट्रॉन है वो माइनॉरिटी कैरियर्स होते हैं, ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन मेजोरिटी कैरियर्स होते हैं। Pentavalent atoms are the dopant, ये बात सही है, तो ये गलत होने की वजह से इसको हम रिजेक्ट करते हैं। हाँ, इसमें जो एन टाइप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर होता है उसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो मेजोरिटी कैरियर्स होते हैं, पर होल जो होते हैं वो माइनॉरिटी कैरियर्स होते हैं, ये बात सही है। दूसरी बात, pentavalent atoms as dopant add किए जाते हैं, तो ये बात भी सही है, इसलिए हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो रहेगा 14.1 सी। ओके, सो उसके बाद हम चलें आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है इसी से रिलेटेड। देखिए, which of the following statements given in exercise 14.1, तो सेम सवाल रहेगा पर यही सवाल आप पी टाइप सेमीकंडक्टर के लिए रहेगा। तो पी टाइप सेमीकंडक्टर को हम जनरली डिस्कस कर लेते हैं। पी टाइप सेमीकंडक्टर में, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में क्या होता है, जो होल्स होते हैं वो मेजॉरिटी कैरियर्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो माइनॉरिटी कैरियर्स होते हैं, और जो डोपेंट एटम होता है वो एक ट्राईवैलेंट इम्प्योरिटी होता है। The dopant atom is trivalent impurity. Okay, अब इसको देख के हम चलते हैं। देखिए, होल्स आर मेजोरिटी कैरियर्स, ये बात सही है, and trivalent atoms are the dopant, ये बात भी सही है, इसलिए जो 14.2 का जो आंसर होगा वो रहेगा D. So we have attempted the second question. आगे हम चर्चा जारी रखते हैं। हमारे पास अब सवाल रहा 14.3। इसमें हमारे पास कुछ सेमीकंडक्टर दिए हैं, कुछ एलिमेंट्स दिए हैं। आ, उसमें दिया है एक कार्बन का नाम है और सिलिकॉन का नाम है। अब कार्बन जो है वो सेमीकंडक्टर की श्रेणी में नहीं आता, ये इंसुलेटर हो जाएगा, तो कुछ सेमीकंडक्टर इंसुलेटर्स भी हैं। तो ये हमारे पास आ गया, कार्बन हो गया, सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, and they all have the four valence electrons each. Okay, तो ये चार ही बैलेंस इलेक्ट्रॉन सभी में होते हैं, and they are characterized by the valence and the conduction band. उनके अपने बैलेंस और कंडक्शन बैंड होते हैं और उनके बीच में एक गैप होता है, एनर्जी गैप। सो उस एनर्जी गैप की कुछ बात की गई है कि जो एनर्जी गैप ये कार्बन का और एनर्जी गैप सिलिकॉन का और एनर्जी गैप जर्मेनियम का, तो कुछ चार स्टेटमेंट इससे रिलेटेड नीचे दी गई हैं, हमें ये बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है।
तो सवाल हमारा कुछ इस तरीके का, हमें जो जानकारी है उसके अकॉर्डिंग हम लिख सकते हैं कि energy gap in case of carbon is nearly 6.0 electron volt, energy gap in silicon it is equal to 1.1 electron volt and energy gap in germanium it is 0.7 electron volt. So इस जानकारी के बेस के ऊपर हम यहाँ लिख सकते हैं कि कौन सी हमारी ऑप्शन सही रहेगी। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो गलत हो जाएगी क्योंकि ये, ये आप यहाँ से ही आप इसको मिला सकते हैं, और दूसरी ऑप्शन भी आपकी गलत रहेगी, और जो तीसरी ऑप्शन इसको आप ध्यान से देखें, कार्बन का जो एनर्जी गैप है वो सबसे ज़्यादा, वो सिलिकॉन से ज़्यादा है और सिलिकॉन का जर्मेनियम से ज़्यादा है, इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा 14.3, आंसर is C. Okay, हम चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। अब हमारे पास सवाल है 14.4, in an unbiased P N junction diode holes diffuse from P region to N region. यदि बायसिंग नहीं की जाए, देखिए ध्यान से आप ये देखिए, ये आपके पास हो गया P N junction, this is P N junction. यदि इसको खुला छोड़ दिया जाए, यदि आपने इसको किसी बैटरी के साथ जोड़ा नहीं है, बायसिंग बैटरीज हम लगाते हैं जो फॉरवर्ड और रिवर्स बायस करती हैं, तो यदि आपने इसको खुला छोड़ा है तो जो, आ, इलेक्ट्रॉन, सवाल ये है कि पी रीजन से जो होल्स हैं वो एन रीजन की ओर क्यों जाते हैं। तो इसका कारण ये है कि जो पी रीजन में, आ, होता है ना वो एक्सेस ऑफ होल्स होते हैं और एन रीजन में एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो ये, आ, इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करते हैं। तो ये the, this, this junction, I mean this, uh, P N junction will try to neutralize. So, so as the case these holes rushes toward the, uh, N, N regions and the electron will rushes toward the P region. तो ये जो सवाल है वो वाइसा वर्सा फॉर्म में आ सकता है, तो आप समझ जाएंगे। यदि अनबायस्ड आपके पास पी एन जंक्शन है तो hole will diffuse from P region to N region. P region से एन रीजन के लिए इसलिए जाएंगे क्योंकि the concentration of hole concentration in P region is more than the as, as compare to the N region. So ये सवाल अ-, अलग तरीके से भी पूछा जा सकता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये सवाल बदल के पूछा जा सकता है कि in unbiased P N junction electrons diffuse from N regions to P region, ऐसा भी हो सकता है। तो उसका आंसर क्या होगा भाई, because electron concentration in the N region is more as compare to the P region. So एक सवाल से एक और सवाल जो है वो जनरेट हो सकता है। सो हम चलते हैं अगली प्रॉब्लम के ऊपर। अब हमारे पास सवाल रहा 14.5। ओके, तो हम सवाल को पहले अच्छे तरीके से पढ़ने की कोशिश करेंगे, जब हम समझ जाएंगे तो उत्तर देना आसान हो जाएगा। Okay, so when the, when a forward bias is applied to the P N junction, अब आपने क्या किया, अब अनबायस, अनबायस नहीं है आपका जंक्शन, आपने ये लिया पी एन जंक्शन, ये देखिए ये पी रहा ये एन रहा। ओके, यदि आपने इसको फॉरवर्ड बायस बना दिया, पी को पॉजिटिव से जोड़ दिया और एन को आपने नेगेटिव से जोड़ दिया, ये फॉरवर्ड बायस्ड हो गया। तो फॉरवर्ड बायस करने के बाद क्या होता है, आपने पढ़ा है कि ये जो पोटेंशियल बैरियर है वो लोअर हो जाता है।
It will reduce the potential barrier. So इस फैक्चुअल नॉलेज के साथ हमें कह सकते हैं कि हमारे क्वेश्चन का आंसर रहेगा 14.5 C, right. So next question for us is, this is 14.6, for transistor action, transistor काम करे, okay, so which of the following statements are correct. तो कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है? तो पहली बात, जो ट्रांजिस्टर के बारे में हमारा नॉलेज है उसके, उसको फैक्चुअल नॉलेज का हम यहाँ इस्तेमाल करेंगे कि जो बेस, अमिटर, कलेक्टर रीजन्स जो हैं इनका स्मॉल साइज होगा और जो dopant, uh, small size and dopant concentration. तो हमने पढ़ा है, हमने क्या पढ़ा है कि जो बेस होता है वो थिन और लाइटली डॉप्ड होता है, अमिटर जो है वो हैविली डॉप्ड होता है और मॉडरेटली साइज का होता है, और कलेक्टर जो होता है वो लार्ज साइज का होता है और मॉडरेटली डॉप्ड होता है, ठीक है। तो ये तो गलत हो जाएगी। दूसरी जो ऑप्शन है कि base region must be very thin and lightly doped, तो अभी जो ऐसे हमने चर्चा की तो ये आंसर सही रहेगा। I can mark this as correct answer and then we will go for another option. Emitter junction is forward bias, emitter junction forward bias होना चाहिए यदि ट्रांजिस्टर एक्शन में आए तो, एक्टिव रीजन में चला जाए तो, और जो कलेक्टर जंक्शन है वो रिवर्स बायस होना चाहिए। So I think this is, uh, also the correct option. So ये जो 14.6 है इसके दो ऑप्शंस करेक्ट हैं, और लास्ट ऑप्शन जो है वो है, uh, both emitter junction as well as the collector junction are forward bias, तो ये गलत इंफॉर्मेशन है। So 14.6 has, uh, two correct options. This is, uh, uh, option number B, and another option is fourteen, 14.6 is another correct option is C. Okay. So now we shift our discussions to the problem number 14.7. It will be a very, very interesting problem for you. So for a transistor amplifier, the voltage gain, voltage gain का concept हमने कहाँ पढ़ा है? Transfer characteristics से पढ़ा है। So you must go back to the same video and you will find the correct answer for this, that this correct answer is C. Uh, this, uh, the voltage gain is low at high and low frequencies and constant at the mid frequency. This will be the right answer of this question. Okay, so अब हमारी जो चर्चा रहेगी, अब हमारे सवाल जो हैं, अ, वो, वो सॉल्व करने वाले आ जाएंगे, तो हम सॉल्व कर देंगे, उसमें कोई समस्या नहीं। अब हम चलते हैं प्रॉब्लम नंबर 14.8 के ऊपर। यदि इन ऐसे, I mean this is in half wave rectification, half wave rectifier में क्या होता है, आउटपुट फ्रीक्वेंसी क्या होगी, ये आपसे सवाल पूछा है। यदि इनपुट फ्रीक्वेंसी जो है वो 50 हर्ट्ज होगी तो, तो आप, आ, इस हाफ वेव रेक्टिफ-, रेक्टिफायर वाले वीडियो को दोहराएं, वहाँ देखें, तो उसमें आप ये फैक्चुअल नॉलेज में आप चले जाएंगे, तो उसमें आप ये देखेंगे कि जो इनपुट फ्रीक्वेंसी और आउटपुट फ्रीक्वेंसी होती है ना, वो बराबर रहती है। तो यदि इनपुट फ्रीक्वेंसी जो है वो 50 हर्ट्ज है तो आउटपुट फ्रीक्वेंसी भी बराबर रहेगी, क्योंकि उसमें जो आपके पास यदि इनपुट फ्रीक्वेंसी ऐसे है ना, ये आप इनपुट देते हैं और यहाँ आप एक हाफ वेव रेक्टिफायर लगा देते हैं, ठीक है। तो इसका जो आउटपुट आता है वो कैसा आता है, वो ऐसे आता है, बीच वाला पार्ट मिस हो जाएगा, फिर ऐसे आएगा, फिर मिस हो जाएगा और ऐसे आएगा। तो इसमें फ्रीक्वेंसी पर साइकिल चेंज नहीं होती, ये वाला पार्ट मिस रहेगा, अब ये वाला पार्ट मिस रहेगा। सो यदि ये फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज़ है तो आपकी जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी है वो 50 हर्ट्ज़ ही होगी, ओके। बट यदि आपकी आउटपुट फ्रीक्वेंसी, यदि आप यही जो इनपुट सिग्नल है 50 हर्ट्ज़ का जो सिग्नल है, यदि आप फुल वेव रेक्टिफायर में देते हैं तो क्या होने वाला है। देखिए ये रहा आपका इनपुट सिग्नल और इसकी जो फ्रीक्वेंसी है न्यू जो है वो 50 हर्ट्ज़ है। अब हमने क्या किया कि सिग्नल को यहाँ फुल वेव रेक्टिफायर में डाल दिया, तो इसकी आउटपुट कैसे आने वाली है ये जरा देखिए। इसमें आप सिंगल साइकिल में क्या होगा, एक दो तीन चार ऐसे करके। अब एक पर साइकिल में जो इसके रिपल्स होते हैं वो एक की जगह दो हो जाते हैं। सो क्या होने वाला है, तो जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी होगी, आउटपुट फ्रीक्वेंसी जो होगी वो होगी टू टाइम इनपुट फ्रीक्वेंसी, इसलिए जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी होती है वो डबल हो जाती है। तो डबल होने से क्या होगा, टू इंटू इनपुट फ्रीक्वेंसी क्या है, फिफ्टी हर्ट्ज, ओके, तो ये हो जाएगी hundred and ten hertz. So this is so easy for you, so it is hundred hertz, it is two time fifty hertz, I am sorry for it. So this, this will become hundred hertz. So this is so easy to attempt this question. अब हम चलते हैं, अब हमारे पास अगला सवाल है। सवाल कुछ इस तरीके का है कि हम इसके लिए एक नया पेज खोल लेते हैं। हम्म, हम, हमारे पास एक नई विंडो हमें ज़रूरी है इसको खोलना। तो सबसे पहले हम सवाल को थोड़ा पढ़ लेते हैं। पहले क्वेश्चन जो है हमारा आ, वो है, सवाल जो है वो है कि in common emitter transistor amplifier, आपके पास कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर है जो audio signal across the collector resistance, collector resistance में जो ऑडियो सिग्नल है ना वो उसका जो रेजिस्टेंस टू किलो ओम है और जो वोल्टेज है वो दो वोल्ट है। ओके, सो हम इसमें लिख देते हैं भाई, जो हमारे पास जो सबसे पहले जो गिवन इन्फॉर्मेशन है उनको हम लिख लेते हैं। हमारे पास जो कलेक्टर रेजिस्टेंस है, हम्म, हमारे पास जो दिया हुआ है उसको हम लिख लेते हैं। आ, एक मिनट, ये है ना, सो पहले सोल्यूशन लिख लेते हैं ना, हमारे पास रहेगा सोल्यूशन, कलर चेंज कर लेते हैं। Okay, solution of the problem क्या हो जाएगा, हमारे पास है यहाँ दिया हुआ है कि जो और ये signal the resistance collector, so resistance of the collector it is equal to 2 kilo ohm हो जाएगा, 2 क्रॉस टेन पावर 3 ओम हो जाएगा। अब आपके पास ये वोल्टेज जो हो जाएगी ना, वो हो जाएगी आई सी आर सी। तो ये जो वोल्टेज गिवन है आपके पास वो है आर टू वोल्ट। तो यहाँ से आप निकाल सकते हो आई सी। आई सी क्या आ जाएगा, 2 डिवाइड बाई आर सी हो जाएगा 2 क्रॉस टेन टू पावर 3, राइट। तो 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, ये 1 मिली एम्पियर आ जाएगा। तो हम कॉमा लगा के लिख दें, जो कलेक्टर करंट आएगा वो आएगा 1 मिली एम्पियर। इसको आप एक बॉक्स में संभाल के रख लीजिए। दूसरा ये कहा है कि, आ, and suppose the current amplification factor, suppose the current amplification factor for the transistor is 100। तो करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर क्या है? करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर को हम बीटा से लिखते हैं, वो 100 है। तो आप जानते हैं कि जो बीटा का वैल्यू होता है ना, वो होता है आई सी अपॉन आई बी। तो आप यहाँ से बेस करंट निकाल सकते हो जो होगा आई सी अपॉन बीटा। तो आप यहाँ लिख दीजिए, ये आएगा 1 मिली एम्पियर और जो एम्पलीफिकेशन फैक्टर है उसका वैल्यू होगा 100। तो इसको सॉल्व कैसे करना थोड़ा सा देख लीजिए। I B is equal to ये आएगा 1 मिली एम्पियर, इसको आपने छेड़ना नहीं। आप ऐसा करिए, यहाँ 100 है, इसको 10 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 10 से डिवाइड कर दीजिए, तो ऊपर तो बन जाएगा 10 और ये वाला पार्ट है ये फिर, अ, किलो बनेगा ना, तो ऊपर जाएगा तो ये बन जाएगा ten to power minus three. Milli की न्यूमेरिकल वैल्यू जो है टेन टू माइनस थ्री है, और किलो जब ऊपर जाएगा ये बन जाएगा किलो ना, 1000 is kilo, तो ऊपर जाएगा तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। सो टेन ये हो जाएगा ten into ten to power minus six ampere. So you can write it is a 10 micro ampere. Okay, तो आपने दो इन्फॉर्मेशन आपके पास आ गई। Now I B is equal to 10 micro ampere, right. So this is easy to do it. उसके बाद आपसे और कहा गया है कुछ फाइंड करने के लिए, find the input signal voltage and the base current. हमें, हमसे पूछा है कि इनपुट सिग्नल वोल्टेज कितनी होगी और बेस करंट कितना होगा। तो हम यहाँ लिख देते हैं कि हमारे पास जो आउटपुट और इनपुट की जो रेशो होती है ना, दूसरा पार्ट है हमारे पास कि जो आउटपुट एंड इनपुट की जो रेशो होती है, B output one B input is equal to, uh, it is a voltage gain, it is equal to current gain into resistance gain, output resistance upon input resistance. Okay, so हमारे पास है कि जो यहाँ जो हमारे पास दिया हुआ है बेस रेजिस्टेंस जो है, जो बेस रेजिस्टेंस है that is equal to 1 kilo ohm. So here base resistance is R I, here R I is equal to one kilo ohm, और जो आर ओ है वो है आपके पास दिया टू किलो ओम। ओके, तो आप यहाँ लिख दीजिए, सब कुछ दिया हुआ है। हमारे पास जो आउटपुट वोल्टेज है वो भी दी हुई है। So voltage output is just two volt, तो यहाँ लिख दो आप two upon V I is equal to beta is, beta is written over a hundred, this is hundred, output resistance is two kilo ohm divide by input resistance is one kilo ohm, इसके साथ कैंसिल हो जाएगा और टू के साथ टू कैंसिल हो जाएगा, आपके पास बच जाएगा इनपुट वोल्टेज जो है वो वन बाई हंड्रेड बचेगा, इसको आप पॉइंट ज़ीरो वन वोल्ट लिख सकते हैं। It is so easy to do it. तो दो ही इन्फॉर्मेशन हमसे पूछी थी कि आपके पास जो है बेस करंट क्या होगा, वो हमने निकाल दिया है, ये वाला पार्ट है बेस करंट, और यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो इनपुट वोल्टेज है वो पॉइंट ज़ीरो वन वोल्ट है। So it is easy to do and attempt this question. अब हमारे पास अनदर प्रॉब्लम है करने के लिए, हमारे पास अनदर प्रॉब्लम है कर, अटेम्प्ट करने के लिए फोर्टीन पॉइंट वन ज़ीरो। तो इस क्वेश्चन में हमें ये कहा गया है कि हम इसको ऐसे ही कर देते हैं, शायद ऐसे ही हो जाएगा। फोर्टीन पॉइंट वन ज़ीरो में हम चलते हैं। Well, I'll try to attempt this question over here in this part. Uh, 14.10 में यदि हम चलें, हमारे पास दो एम्पलीफायर हैं जी, और एक के बाद दूसरा लगा हुआ है। तो एक एम्पलीफायर है, आपने एक सिग्नल दिया यहाँ से, और एक एम्पलीफायर हमने यहाँ लगा दिया। फिर यहाँ से जो आउटपुट आई है ना, उसको हमने अगले एम्पलीफायर में फिर दोबारा फिर से एम्पलीफाई करने के लिए दोबारा फिर से इसमें डाल दिया। तो कहा गया कि फर्स्ट एम्पलीफायर की जो वोल्टेज गेन है ना, ए बी हम ये कहें, तो इसको हम ए बी वन लिख देते हैं। जो ए बी वन है ना वो टेन है, गिवन पैरामीटर लिख लीजिए। सेकंड की जो वोल्टेज गेन है उसको हम लिखेंगे ए बी टू, वो ट्वेंटी है जी, ठीक है। तो if input signal is zero point zero one volt, यहाँ से जो वोल्टेज आप दे रहे हैं वो है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन वोल्ट। आपसे पूछा गया कि जो यहाँ से आउटपुट बाहर आएगी ना, ये, ये कितनी है। तो आसान सी बात है, पहले ऐसा करते हैं हम कि इसको यहाँ डाल देते हैं, तो यहाँ से हमें आउटपुट पता चल जाएगी। हमें पता है कि आउटपुट बटा इनपुट जो है ना पहले एम्पलीफायर की वो दस है, तो पहले से जो आउटपुट आएगी ना वन की, वो आ जाएगी दस इंटू इनपुट कितनी दी आपने पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। तो गुणा नहीं हमने करना क्योंकि पूछा नहीं हमसे, तो यहाँ से इतनी आउटपुट आएगी। इसको मैं इक्वेशन नंबर वन मान लेता हूँ। अब ये जो इनपुट है वो यहाँ चली जाएगी, यहाँ जाने के बाद इसकी जो वोल्टेज गेन है वो है ट्वेंटी, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ फर्दर आप इसको करिए, जो आउटपुट है ना बी ज़ीरो टू बटा बी ज़ीरो वन, ठीक है, बी ज़ीरो टू और इनपुट ज़ीरो, इसको प्राइम बना देते हैं हम, बी ज़ीरो इसको ऐसे करते हैं, इसको ऐसा कर देते हैं ना, इसको हम लिख देते हैं B zero prime upon B input prime. ये आएगी हमारे पास दूसरी जो वोल्टेज गेन है वो ट्वेंटी है, तो आप बी ज़ीरो प्राइम जो है आ, ये आ जाएगा आपके पास बी इनपुट। अब इनपुट जो है वो बी ज़ीरो वन के बराबर रहेगी ये वाली, तो आपके पास आ जाएगी ten into point zero one point zero one cross twenty. इसको सॉल्व कर लीजिए, B zero prime is equal to ten into one upon hundred हो जाएगा, इसको हटा दीजिए इंटू टू हंड्रेड, तो ये कैंसिल हो जाएगा, आपके पास आउटपुट में दो वोल्ट मिलेंगे। देखिए आपने इनपुट में जस्ट पॉइंट ज़ीरो वन वोल्ट जो है वो इनपुट सिग्नल दिया था, पर आउटपुट में वो दो वोल्ट बन के आया। तो देख लीजिए कि कितना एम्पलीफिकेशन हो जाता है, राइट।